Hello everyone, welcome to my channel let's explore with Shilpa. आज मैं बनाने जा रही थी Besan Kae Ladoo और मैंने सोचा कि क्यों ना ये रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँ सो that झटपट ये यम्मी से Besan Kae Ladoo कैसे बनते हैं ये बिगनर्स भी जाने और आप लोग बनाकर इसका मज़ा लें। तो उसके लिए मैंने गैस पर रख दी है कढ़ाई और उसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद मैं उसमें देसी घी ऐड करूँगी। तीन बड़े फुल स्पून देसी प्योर घी। इसमें कोई और ऑयल रिफाइंड या कोई और नहीं ऐड कीजिएगा, हो सके तो देसी घी ही ऐड कीजिएगा, क्योंकि जब तक किसी मिठाई में देसी शुद्ध घी ना डले तो उसका मज़ा थोड़ा अधूरा लगता है और देसी घी से टेस्ट बढ़ जाता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, उसके बाद इसमें ऐड करूँगी एक कप फुल बेसन। अब मैं इसमें बेसन ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। थोड़ा सा मिक्स हो जाए उसके बाद अब इसमें एक कप और बेसन ऐड करना है। टोटल हमें तीन से चार बड़े स्पून देसी घी डालकर उसमें दो कप बेसन ऐड करना है। एक पहले ऐड करेंगे एक कप और उसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा मिक्स हो जाए तो उसके बाद उसमें एक कप और बेसन ऐड करके उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से चलाते रहना है, क्योंकि अगर थोड़ी देर के लिए भी हम इसे गैस पर फ्लेम पर छोड़ देंगे कढ़ाई में तो ये जल जाएगा और ये जलना बिल्कुल नहीं चाहिए। हमें इसको लगातार चलाते रहना है, बार बार इसको टर्न करना है नीचे से ऊपर की तरफ पलट पलट के, सो that बिल्कुल भी जले नहीं और अच्छा सा डार्क ब्राउन कलर होने तक सुनहरा सा कलर आ जाए, ऐसे अच्छे से बेसन को भून लेना है। और मेरा अब ये बेसन अच्छे से भुनने लगा है, करारा सा अच्छा सा, मतलब करारा नहीं होगा because घी है उसके अंदर, बट अच्छे से भुन जाएगा, बिल्कुल रेडिश रेडिश हो जाना चाहिए, डार्क ब्राउन सा। तब तक उस कलर तक इसको लगातार पलट पलट कर इसको हर तरफ से अच्छे से बेसन घुल के अच्छे से खूब अच्छे से भून कर तैयार कर लेना है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा बेसन जो है बेसन के लड्डू के लिए अच्छे से भून कर तैयार हो चुका है। और अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो है बादाम। ये बादाम मैंने लिए हैं, कम से कम आठ से दस बादाम होंगे, जिसको मैं लंबे लंबे साइज में काट लूँगी। इस तरह चाकू से लंबा लंबा काटना है, छोटे छोटे टुकड़े नहीं। तो इस तरह से बारीक बारीक से इसके जुलियंस टाइप बारीक बारीक से पीसेस लंबे शेप में हमको काट के निकाल लेने हैं। कुछ चॉपर से भी कट जाते हैं, किसी के पास होता है, अगर आप ऐसे करना चाहें तो बादाम ड्राई फ्रूट्स काटने के लिए होता है, उससे आप कस के इनको इस टाइप से निकाल सकते हैं। ये ऊपर गार्निशिंग के काम आएगा। तो इस तरह से बादाम को हम काट लेंगे।
अब ये बेसन हो गया है एकदम रूम टेम्परेचर पे ठंडा। गरम गरम बेसन में कभी भी हमें और कुछ नहीं करना है, उसको थोड़ी देर कढ़ाई से निकालने के बाद ठंडा होने के लिए एक बॉल में रख देंगे। जब वो ठंडा हो जाए तो उसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ one cup of powdered sugar. चीनी को मैंने मिक्सी में पीस के पाउडर शुगर बना लिया है और बूरा नहीं था मेरे पास, आप बूरा भी ऐड कर सकते हैं या ब्राउन शुगर। तो मैंने ये ऐड कर दी है एक कप चीनी पीसी हुई। उसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ आधा कप ड्राई फ्रूट्स में अखरोट, बादाम और काजू मिक्स है। ये मैंने थोड़े से मिक्सी में चला लिए थे, थोड़े ज़्यादा बारीक हुए और थोड़ा मोटे मोटे हैं, तो मैं इनको इसमें मिक्स कर दूंगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पिसी हुई काली इलायची, जो बड़ी इलायची होती है वो पिसी हुई है। पांच बड़ी इलायची मैंने पीसी थी, तो इसमें आधी इलायची ऐड कर दूंगी और थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए मुझे इसमें छोड़ दूंगी। अब ये सबको मुझे मिक्स करना है अच्छे से, बहुत अच्छे से आप सब चीज़ को एक साथ मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल कोई भी चीज़ अलग-अलग दिखनी नहीं चाहिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना, इसके लिए आप अपने हाथों का उपयोग भी कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैं अपने हाथों से अच्छे से इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। जितने अच्छे से आप जैसे आटा लगाते हैं उस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। याद रखिएगा बेसन कढ़ाई से निकालने के बाद एकदम रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लीजिएगा। अगर गर्म रहेगा, चीनी भी आप गर्म डाल देंगे तो वो बहने लगेगा, मतलब पतला रहेगा और Ladoo का शेप नहीं लेगा। तो अभी ये अच्छे से मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है और अब हम उसके Ladoo बनाने जा रहे हैं। तो हम एक पोर्शन लेंगे हाथ में, जिस टाइप जितने भी बड़े हमें Ladoo चाहिए उतना पोर्शन लेंगे हाथ में और उसको इस टाइप से गोल गोल घुमाकर दोनों हाथों की मदद से Ladoo की एक शेप देंगे और इस तरह से आप राउंड करके Ladoo को तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना शाइनी और कितना अच्छा दिख रहा है। इसी तरह से मैं एक और Ladoo बना लूँगी। ये मेरा सेकंड Ladoo भी बनके रेडी हो गया है। और इसी तरह से मैं अपनी सारे जितना भी बैटर मेरे पास है, जितना भी मसाला मैंने ये तैयार किया है, उसके सारे Ladoo बनाकर रेडी कर लूँगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे सारे Ladoo बनकर हो गए हैं रेडी। और अब मुझे इसकी करनी है गार्निशिंग, जिसके लिए मैंने ये बारीक इलायची जो थी, बड़ी इलायची पिसी हुई रखी थी और ये बादाम कटे हुए थे, तो इनको मैं लूँगी और इस Ladoo के ऊपर इस तरह से रख दूँगी। और फिर उसके बाद इसी तरह से सारे Ladoo के ऊपर ये बादाम के जो मैंने बारीक बारीक लंबे टुकड़े काटे थे, इनको इसके ऊपर ऐसे रख देना है।
उसके बाद मैं ये इलायची एक चुटकी में ऐसे उठाना और इसके ऊपर ऐसे गार्निश के लिए रख देना है। इसे बहुत ही यमी टेस्ट जब आप बाइट लेते हैं एक लड्डू की तो इलायची का फ्लेवर, और एक तो अंदर से हमने डाला था इसको जब मिक्स किया था सारे चीज़ों को तब भी डाला था इलायची, और अभी भी, तो ये टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा जब आप इसे खाएंगे तो। तो इस तरह से सभी लड्डू के ऊपर इलायची भी रख देंगे। और यस, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप ये वीडियो देख रहे हैं तो please subscribe my channel. So इस तरह से सारे Ladoo रेडी हो चुके हैं। सबके ऊपर मैंने गार्निशिंग कर दी है। चांदी का वर्क अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप वो भी लगा सकते हैं और उससे और भी खूबसूरत दिखेंगे। और ये यम्मी से Besan Kae Ladoo झटपट बनकर हो गए हैं रेडी। और आप किसी भी गेस्ट के लिए या फिर पूजा के लिए या किसी भी चीज़ के लिए आप इन तरह, इस तरह से ये Ladoo बनाएं और इसे एंजॉय कीजिए। और ये बहुत ही टेस्टी हैं, बिल्कुल शुद्ध है, घर के बने हुए हैं, बिल्कुल हाइजीनिक। आप इस तरह से जल्दी से ये Ladoo बनाकर खा सकते हैं और किसी भी गेस्ट के आगे सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है so please like my video and please subscribe my channel so that in future मेरी जितनी भी आगे आने वाली वीडियोस हैं वो सब आपके पास नोटिफिकेशन बेल के थ्रू इजीली आपको नोटिफिकेशन से पता चलेंगे and you can see those videos. If you like it you can try it at your home. So thank you for watching my channel, and these are the special laddus which I am giving it to my subscribers to see and enjoy this. Thank you for watching. Take care. Bye bye.